चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के current affair डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation, special day, MCQ day, news of the day and PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, थोड़ा सिक्स ए एम पर ये वीडियो आपको हमेशा अवेलेबल हो सके। रेगुलर देखेंगे ज़्यादा बेनिफिट होगा। आज के दिन की शुरुआत 15 मई इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज आज के दिन ऑब्जर्व किया जाता है। देखिए, फैमिली जो है बेसिक यूनिट होती है सोसाइटी की और इसके जो इश्यूज़ हैं उसकी अवेयरनेस जो फैलाना ज़्यादा ज़रूरी है। तो सोशल, इकोनॉमिक और डेमोग्राफिक लेवल पे जो जो प्रोसेस है उसको डिस्कस किया जाता है इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज़ के दिन। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने पहली बार इसका डिस्कशन 1989 में किया था और जनरल असेंबली के द्वारा बाद में 1993 में इसे एक रेजोल्यूशन को पास करके 15 मई को as a international day of families जो है घोषित किया गया था। चलिए, आपका पहला क्वेश्चन आज का, हाल फिलहाल में किसने जो है विजिट गए हैं जमाइका, सेंट विंसेंट और ग्रेनाडाइंस लोकेशन पे? तो ये हमारे भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी की विजिट है और इनके साथ जो है इनकी वाइफ और एक डेलीगेशन गया है। डेलीगेशन में कुछ मिनिस्टर हैं, एग्जाम्पल के तौर पे जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो फाइनेंस है पंकज चौधरी जी, एमपी सतीश कुमार गौतम और रामदेवी जो हैं, ये इनके साथ जो है डेलीगेशन में गए हैं। ये विजिट जो है ये फर्स्ट टाइम एक head of the state India से जो है विजिट कर रहे हैं इन सभी कंट्रीज़ में। देखिए, इसका एक पर्पस है, पर्पस ये है कि जो कैरेबियन रीजन है वहाँ पे हमारे टाई अप अच्छे होने चाहिए। ये स्मॉल डेवलपिंग आइलैंड कंट्रीज़ जो हैं ये बेनिफिशियल हैं हमारे लिए अगर हम अच्छा जो है इनके साथ टाई अप रखते हैं। तो यहाँ पे एक जॉइंट सिटिंग भी होगी बोथ हाउसेज की जो जमाइका पार्लियामेंट है तो वहाँ पे भी एड्रेस करने वाले हैं राष्ट्रपति जी। Let's see the next question. India की एम्बेसी यूक्रेन में अब रेज्यूम होगी दोबारा, ऑपरेशन में आएगी कब से? सत्रह मई से। देखिए, जब तेरह मार्च को टेम्परेली जो है इसे शिफ्ट किया गया था वॉर्सो पोलैंड में इसे शिफ्ट किया गया था मिड मार्च के समय में, क्योंकि उस समय यूक्रेन पर अटैक हो चुका था रशिया की तरफ से और इसी वजह से जो है ये शिफ्ट लाया गया था कि जो टेम्प्रेरी लोकेशन है उससे जो सिक्योरिटी सिचुएशन है उसको कंट्रोल किया जाएगा। उसके अलावा एक ऑपरेशन गंगा भी चलाया गया था कि एम्बेसी नियर बाय लोकेशन से जो है ऑपरेशन गंगा को चला के एम्बेसी ने ट्वेंटी थाउजेंड के अराउंड जो है स्टूडेंट को इवैक्यूएट करने की भी कोशिश करी इंडिया से और सक्सेसफुली इवैक्यूएट भी किया गया। और अब हाल फिलहाल में अनाउंसमेंट हुआ है कि एम्बेसी कैपिटल कीव में जो है पंद्रह सत्रह मई से जो है दोबारा ऑपरेशनल होने वाली है। Let's see the next question. हाल फिलहाल में बांग्लादेश इंडिया का ज्वाइंट कमेटी मीटिंग हुआ peaceful use of nuclear energy पे, और ये कौन सा मीटिंग था, फर्स्ट या सेकेंड वन? तो ये थर्ड वन मीटिंग था इंडिया और बांग्लादेश का joint committee meeting. Let's see the complete detail. इसमें एक तरीके से जो मीटिंग है वो peaceful use of nuclear energy है उस पर है, ढाका में इसको किया गया और इसमें डिस्कशन बेसिकली जो है एक कोलैबोरेशन हुआ है इंडिया और बांग्लादेश का Rooppur nuclear power plant project का, उसी पे डिस्कशन किया गया क्योंकि ये जो Rooppur power Rooppur power nuclear power plant है इस पर इंडिया जो है अपना इन्वेस्टमेंट भी कर रहा है और इंडिया ही जो है सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, इसी को अप्रिशिएट किया गया है। उसके अलावा कुछ डिस्कशन जो है इसी न्यूक्लियर एनर्जी को किस तरीके से हेल्थ, एग्रीकल्चर, वाटर प्योरीफिकेशन, इन जैसे जो कंसेप्ट हैं इनमें यूज़ किया जा सकता है, उसी पे जो है डिस्कशन किया है। और एक और कोलैबोरेशन हुआ है, ये कोलैबोरेशन हो रहा है societal application of radiation technology, जो कि कैंसर केयर जो है इन सब इश्यूज़ को जो है कर पाएगा, न्यूक्लियर मेडिसिन, फूड प्रिजर्वेशन, इन सब इश्यूज़ पे डिस्कशन है। Let's see the next question. हाल फिलहाल में कौन सी कंट्री के प्रेसिडेंट शेख खलीफा बिन ज़ायद अल नहयान जो है इनका निधन हुआ? तो एक ये बड़ी न्यूज़ है, यूनाइटेड अरब एमिरेट के ये प्रेसिडेंट, और ये इंडिया के हमेशा फेवर में रहे हैं, मोस्टली फेवर में रहे हैं, तो इस वजह से इनका जो निधन हुआ है उसकी वजह से बहुत सारे भारत के जो प्रसिद्ध लोग हैं जैसे president Ramnath Kovind ji, vice president M K जो वेंकैया नायडू जी हैं, उन सभी के द्वारा ग्रीफ जो एक्सप्रेस किया गया है इनके निधन पे। और इवन इंडिया में जो है नेशनल फ्लैग को जो है हाफ डाउन किया जाएगा, जितने भी हमारी बिल्डिंग्स हैं नेशनल फ्लैग जहाँ पे भी फ्लो करता है रेगुलरली, ये एक तरीके से ट्रिब्यूट भी कह सकते हैं। और जो सेम यूनाइटेड अरब एमिरेट में वहाँ पे 40 दिन के लिए ऐसा किया जाने वाला है। तो इनका एक अच्छा कंट्रीब्यूशन रहा था इंडिया और यूएई के रिलेशनशिप के लिए, welfare of Indian community in UAE. Let's see the next question. SBI का quarter four net profit rise जो है कितने परसेंट हुआ है to make it nine thousand crore around, तो 41 परसेंट का है। इसमें हमें थोड़ा बहुत डाटा पता होना चाहिए। कंट्री का बिगेस्ट लेंडर है एसबीआई और इसका जो फोर्थ क्वार्टर प्रॉफिट है वो 41 परसेंट का अराउंड 9000 करोड़ के आसपास का। और इसमें जो सबसे बड़ी बात है कि जो बैड लोन है वो डिक्लाइन हुए हैं, तो ये कहा गया है कि जो बैड लोन है ये गिरे हैं इतने करोड़ के आसपास गिरे हैं, है ना, और जो इंटरेस्ट है लोन पे वो इंक्रीज़ हुआ है इतना आठ परसेंट के आसपास। उसके अलावा जो होम लोन सेगमेंट है यहाँ पे 23 परसेंट का जो है नियर बाय एडवांस हुआ है, तो ये एक तरीके से बेनिफिट रहा है एसबीआई को। और कॉर्पोरेट लोन में भी है ग्रोथ आई है ग्यारह परसेंट के आसपास की, तो मतलब क्वार्टर फोर में सारा ग्रोथ ही है ऑलमोस्ट। चलिए देखिए कौन सी कंट्री की कोर्ट ने इम्पोज किया है ट्रैवल बैन इस देश के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पे। प्राइम मिनिस्टर नए बन चुके हैं और बाकी जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है श्रीलंका के उन पर बैन लगाया गया। ऐसा नहीं कि सिर्फ इन्हीं पे लगाया गया, former prime minister Mahinda Rajapaksa और उनके जो पुत्र हैं सन और एमपी नमल राजपक्षा और पंद्रह अदर ऐसे पर्सन हैं जिन पे जो है ये बैन लगाया गया और इन पे इन्वेस्टिगेशन चल रही है। इन्वेस्टिगेशन इस चीज़ पे चल रही है कि जो एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट हुआ था कोलंबो में, उसमें एक प्रोटेस्टर्स पे जो है डेडली अटैक किया गया था, उसी पे इन्वेस्टिगेशन चल रही है। मजिस्ट्रेट जो है ऑर्डर है कि पुलिस क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन इस पे होनी चाहिए, है ना, तो इसी वजह से इन सभी के ऊपर बैन लगाया गया। Let's see the next question. हाल फिलहाल में कौन सी कंट्री के फॉर्मर आर्मी चीफ हैं जिनको जेल टर्म दिया गया है मनी लॉन्ड्रिंग के केस में? तो आंसर है इस क्वेश्चन का बांग्लादेश। सिर्फ इन्हीं को नहीं और भी बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जिनको दिया गया है। तो ढाका की कोर्ट ने जो है आर्मी चीफ ऑफ बांग्लादेश जिनका नाम हारून अर रशीद था और उसके अलावा 46 ऑफिशियल जो है उनको डेस्टिनी 2000 कंपनी का जो स्कैम था उसके मनी लॉन्ड्रिंग के चार्ज पे जो है सज़ा सुनाई गई है और इनकी जो सज़ा है वो चार साल की सज़ा है और with the fine of 3.5 crore टका। उसके अलावा जो चेयरमैन थे डेस्टिनी 2000 जो कंपनी थी मोहम्मद हुसैन, उनको 10 साल की सज़ा विद 1.5 करोड़ टका जो है फ़ाइन दिया गया।
और भी बहुत सारी चीज़ें, एंटी करप्शन कमीशन जो है इन्होंने केस फाइल किया था इनके अगेंस्ट। ये one of the biggest scam कह सकते हैं बांग्लादेश में जो हुआ था, अ, 2008 से। चलिए देखिए, चाइना, रशिया, पाकिस्तान जो है SCO anti terror meet को इंडिया में ही जो है अटेंड करने वाले हैं। तो दिल्ली में ये मीटिंग हो रही है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मीटिंग 16 मई से लेके 19 मई के बीच में हो रही है। ये बहुत समय बाद जो है कह सकते हैं कि पाकिस्तान की डेलीगेशन जो है इंडिया आ रही है टेरर मीट के ऊपर। तो रशिया, चाइना, पाकिस्तान और सेंट्रल एशियन कंट्रीज जो है इसमें पार्टिसिपेट करने वाली हैं। ये साउथ शंघाई जो कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन है, regional anti terror terror structure है, इस पर डिस्कशन होगा। और इसमें चाइना के जो डेलीगेशन है वो नहीं आ पाएगी। उनका रीज़न ये है कि वो कोविड नाइन्टीन का रेगुलेशन जो है रीज़न दे रहे हैं। हालांकि जो चाइना की एम्बेसी के मेंबर हैं इधर इंडिया में ही, वो इसे ज़रूर पार्टिसिपेट करने वाले हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आपको मिल सकता है। इससे पहले जो एस सी ओ और रैट्स की जो मीटिंग हुई थी वो पाकिस्तान में भी हुई थी, उस समय इंडिया की टीम ने ट्रैवल किया था, ठीक है। तो अभी सेम काउंटर है एक तरीके से। एक और क्वेश्चन देखिए, रिसेंटली कौन सी कंट्री ने कहा है कि सी सेवन स्ट्रॉन्गली यूनाइट किया है और इन्होंने यूक्रेन को बैक किया है जब तक यूक्रेन जीता नहीं। हालांकि ये नहीं कह सकते यूक्रेन जीता है या रशिया जीता है, क्लियर नहीं है, लेकिन फ्रांस के द्वारा ये स्टेटमेंट कही गई है, ठीक है। वैसे कुछ हद तक कह सकते हैं कि जी सेवन की जो इंडस्ट्रियल नेशंस हैं उन सभी ने यूक्रेन को इतना सारा वेपन मिलिट्री एड प्रोवाइड किया है, जिसकी वजह से रशिया एक प्रॉपर इन्वेजन को सक्सेसफुल नहीं कर पाया और यूक्रेन को कहीं ना कहीं जो है बेनिफिट हुआ है। तो फ्रांस के फॉरेन मिनिस्टर जो हैं जीन येवस जो है, इन्होंने कहा है कि जी सेवन कंट्री ने वेरी स्ट्रॉन्गली यूनाइट किया और बैक किया है। सो that देखो सिंपल सा ये है कि व्लादिमीर पुतिन के ऊपर एक प्रेशर डाला गया कि यूक्रेन को मिलिट्री एड मिल रही है, दूसरा प्रेशर ये डाला गया कि बहुत सारे सैंक्शन लगा दिए गए हैं। तो इसी वजह से जो है थोड़ा सा कंट्रोल में रहा ये वॉर, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम नहीं गया। और जो है ह्यूमन जो राइट्स जो है उनको थोड़ा सा सेफ भी रखा गया। रिसेंटली कौन सी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर जो है जिनको कोविड नाइन्टीन टेस्ट पॉजिटिव आया, तो न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर हैं जैकिंडा एडन, इनके नाम को याद रखना है। इनको हाल फिलहाल में इनका कोविड जो है पॉजिटिव आया है। इससे पहले जो इनके पार्टनर क्लार्क गेफोर्ड हैं, इन ये पॉजिटिव थे, उसके बाद से ही इनको जो है आइसोलेशन में रखा गया था। हालांकि बहुत ज़्यादा सिम्टम नहीं है, आइसोलेट रखा जाएगा सात दिन के लिए और ये डेफिनेटली इम्प्रूव कर जाएंगे। उसके अलावा इनका एक विजिट भी था हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में, एड्रेस करना था इन्होंने छब्बीस मई को। अब let's see कि ये करते हैं कि नहीं। देखिए क्विक पॉइंट आज के हाल फिलहाल में वर्ल्ड मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी कौन सी आरामको बनी है। रिसेंटली कितने जो है mobility vehicle high altitude area के लिए जो है बाय कर रही है आर्मी, तो बारह सौ। हाल फिलहाल में कहाँ पर जो है पेट्रोल वेसल I C G S Kamala Devi launch किया गया, कौन सिटी में, कोलकाता में। कल एक सवाल पूछा गया था आपसे, स्टैटिस्टिकल इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट की स्थापना किसने करी, तो बिल्कुल शौकत के द्वारा बिल्कुल आंसर सही है, आंसर पीसी महालनोबिस जी है, father of statistic in India. उसके अलावा आज का सवाल है जो फैज़ हैं ये किसके कोर्ट में थे? क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स पे ज़रूर दीजिएगा। और डेली क्लास देखिए, रेगुलर देखेंगे ज़्यादा बेनिफिट होगा, दस मिनट में आपको बहुत बेनिफिट हो जाता है। मेरे टेलीग्राम पे लिंक आ जाता है। बाकी ssc जो chsl का मेगा कॉम्बैक्ट है 15 मई को है, यानी कि आपको आज इसे जो है नोटिफाई कर लेना चाहिए लाइव अमन कोड यूज़ करके, और इसको आज ही अटेम्प्ट करना चाहिए 12 बजे। ये मौका है आपके लिए, लाइव अमन कोड से आप इसे यूटिलाइज़ करें। Unacademy प्राइस हाइक होने वाले, उससे पहले लाइव अमन कोड यूज़ करके इन्हें यूटिलाइज़ कर लेना, ठीक है। तो रिपोर्ट एंड विन का ऑप्शन यूटिलाइज करिए। लाइव अमन कोड से क्या होता है कि आप किसी भी सब्सक्रिप्शन को लेते हैं तो प्राइस होकर हाइक होने से पहले आपको उस पर डिस्काउंट मिलेंगे, सारे टीचर, सारे सब्जेक्ट, सब कुछ मिलेगा। डिस्काउंट भी आपको टेन परसेंट का मिलेगा। प्रोसीड टू पे से पहले इधर कोड लगा लेना लाइव अमन। चलिए, तो बाकी आप सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.